Hello students, welcome back in HORT 321 Post-Harvest Management and Value Addition of Fruits and Vegetables Lecture 19 Part Second Unfermented Beverages। पिछले लेक्चर के अंदर अपने जो भी अकिण्वित पेय पदार्थ हैं डिफरेंट टाइप के, जैसे स्क्वैश है, कोर्डियल है, स्वीट एंड जूस है, सिरप है, सिंथेटिक सिरप है, बार्ले वाटर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उन सब के बारे में अपने पिछले लेक्चर के अंदर पढ़ा कि उनमें कितने परसेंट मिनिमम फ्रूट जूस होता है और कितना उनका टीएसएस होता है। वो सारा अपने पिछले लेक्चर के अंदर कवर कर लिया। इसके पार्ट फर्स्ट के अंदर अपने उसको कवर कर लिया। अब जो इसका सेकंड पार्ट चल रहा है नाइनटीन लेक्चर का, इसमें अपने पढ़ेंगे कि जूस कैसे बनाया जाता है, ठीक है, उसकी जो प्रोसेस है वो क्या है। तो preparation of fruit juice beverages, कैसे उसको प्रिपेयर करते हैं। पहला है फ्रूट सिलेक्शन, फलों का चुनाव कैसे करते हैं। The variety and maturity of the fruit and the region of cultivation affect the taste and quality of the its use. क्या होता है कि जो वैरायटी है, मतलब ये मान लो कि एक स्पेशल जो वैरायटी होती है एक पर्टिकुलर, उसका अलग टेस्ट होता है। तो जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं, जैसे मान लो अपने एक मैं वैसे एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे स्लाइस है, ठीक है, स्लाइस कंपनी है तो वो एक स्पेशल किस्म के आम की जो किस्में हैं उन्हीं को प्रेफर करती हैं जूस बनाने के लिए, ठीक है। तो जो स्पेशल किस्म है, अब दशहरी का अलग बनेगा, अल्फेंजो का अगर जूस निकालते हैं उसका अलग टेस्ट होगा। तो जो उसकी वैरायटी होती है वो जूस की क्वालिटी को और उसके स्वाद को प्रभावित करती है। इसके अलावा जो जू-, फल है उसकी जो मैच्योरिटी है, उसका मतलब परिपक्वता है, बहुत ज़्यादा पक्का है या बहुत ज़्यादा कच्चा है वो भी। और इसके अलावा जो रीज़न है कल्टीवेशन का, मतलब जो क्षेत्र है जिस क्षेत्र में वो कल्टीवेट हो रहा है। मैं चलो एक एग्जांपल सिंपल सा और देता हूँ। जैसे मान लो कि किन्नू की जो कल्टीवेशन है गंगानगर क्षेत्र के अंदर, जहाँ फिर थोड़ा बहुत एरिया पंजाब के अंदर है, तो वहाँ की जो वैरायटी, जहाँ ये कह लो कि जो किन्नू की गुणवत्ता है, क्वालिटी है और उसके जूस की गुणवत्ता है वो बहुत ज़्यादा है। पर हाँ, ऐसा नहीं है कि किन्नू और किसी जगह पे उगाया नहीं जा सकता, उगाया जा सकता है, पर हाँ उसकी जो क्वालिटी है वो कम हो जाएगी, उतनी अच्छी नहीं होगी, ठीक है। तो कल्टीवेशन का जो क्षेत्र है वो भी टेस्ट और क्वालिटी को प्रभावित करता है। मतलब जो उसको मौसम चाहिए होता है परिपक्वता के दौरान फल को, वो प्रॉपर होना चाहिए तो ही उसका टेस्ट अच्छा बनता है। अगर दूसरे रीजन के अंदर करते हैं तो उसका टेस्ट हो सकता है थोड़ी सी खटास ज़्यादा हो, किसी के अंदर हो सकता है कि स्वाद हो ही ना, ठीक है। फिर only fully ripe fruits are selected, जो पूरे परिपक्व फल होते हैं उन्हीं को चुनाव करना चाहिए। Over ripe and unripe fruits adversely affect the quality of the juice. जो बहुत ज़्यादा पके हुए होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा पक जाना किसी का, या फिर कह लो कि बहुत ही कच्चे फल हों, ठीक है, मतलब एक पूरी तरह से अच्छे पके हुए फल यूज करते हैं। जो कच्चे होते हैं, जब बहुत ज़्यादा पके होते हैं, वो जो जूस की क्वालिटी होते हैं उसको विपरीत तरीके से कह लो, या एडवर्सली कह लो, या कह लो कि आ, उसके जूस टेस्ट का, जो जूस का टेस्ट होता है उसको ख़राब कर देते हैं। फिर है उसके बाद शॉर्टिंग एंड वॉशिंग। शॉर्टिंग मतलब उसका छांटना, उनमें से अलग अलग कर देना जो ख़राब है या उनको, फिर उसके बाद उनको धोना, वॉशिंग, ठीक है। डिजीज्ड, डैमेज्ड और रोटन फ्रूट्स आर रिमूव्ड. जो डिजीज्ड होते हैं, जहाँ कह लो जिन पे कोई बीमारी लगी हुई है, जहाँ कोई फल है जो जो डैमेज्ड है, जिसको किसी इंसेक्ट ने या किसी भी कारण से आ, उसको चोट लगी हुई है, उस फल को, और जो गले हुए फल रहते हैं उनको हटा देते हैं, उनको अलग कर देते हैं, छांट देते हैं। Dirt and spray residues are of arsenic, lead etcetera are removed by rinsing with water, ठीक है, और using dilute hydrochloric H C L acid zero point five percent solution and then rinsing in water. जो डर्ट होती है फलों के ऊपर, ठीक है, जहाँ फिर कोई पेस्टिसाइड, जहाँ आपने कोई उसके ऊपर फंजीसाइड का छिड़काव किया, जहाँ उसके जो आर्सेनिक, लेड जो उसके अंदर केमिकल पेस्टिसाइड के अंदर थे, ठीक है, उनके रेजिड्यूज जहाँ कह लो उनका जो अवशेष उस फल के ऊपर लगा हुआ रह जाता है, उसको उतारने के लिए क्या करते हैं कि उनको पहले जहाँ तो पानी के अंदर ही धो लेते हैं, ठीक है, या फिर उनको करते हैं कि जो एच सी एल, एक डाइल्यूट एच सी एल, ठीक है, तनु, उसके अंदर उसकी जो 0.5% की कंसंट्रेशन है, सांद्रता है, उससे पहले उसके अंदर फलों को धोते हैं, फिर उसके बाद साफ पानी से उनको धो लेते हैं, ठीक है, जिससे कि जो भी स्प्रे रेजिड्यूज होते हैं, ठीक है, कोई पेस्टिसाइड यूज़ किया आपने, कोई फंजीसाइड ग्रोथ रेगुलेटर यूज़ किया था पेड़, खड़े हुए पेड़ के ऊपर जब फल लगे हुए थे तब, तो वो उतर जाते हैं। फिर है जूस एक्सट्रैक्शन, जूस को निकालना, जूस को एक्सट्रैक्ट करना। Usually the juice is extracted by crushing और grinding the fruit and pressing the crushed mass into a basket और हाइड्रोलिक प्रेस। जनरली क्या करते हैं भाई, जो जूस निकालते हैं उसके लिए क्या करते हैं कि फलों को जहाँ तो क्रश करते हैं, ठीक है, फोड़ लेते हैं एक तरीके से, उसको गुद्दा बना लेते हैं, जहाँ उसको पीस लेते हैं, फिर उसके बाद उन जो टुकड़े होते हैं उनको प्रेस कर देते हैं, उनको दबा देते हैं, या तो हाइड्रोलिक प्रेस होती है या फिर बास्केट प्रेस होती है, उसके थ्रू उसको दबाकर उसका जूस निकाल लेते हैं, ठीक है। जनरली तो यही प्रोसेस होता है, ठीक है। वैसे दो तरीके होते हैं इसको जूस निकालने के लिए। The juice can also be extracted using a screw type juice extractor. जो जूस होता है उसको स्क्रू टाइप जूस एक्सट्रैक्टर से भी निकाला जाता है। स्क्रू टाइप मैं एक एग्जांपल सा दे देता हूँ तुम्हें। जनरली तुमने जो कभी रेडी पे जो दूध रेडी मान लो या फिर कोई भी जूस वाली दुकान होती है, एक तो सुजाता वाले आजकल कमर्शियल स्केल पे मिल जाएंगे आपको, या फिर जो पहले एल्यूमिनियम के बने हुए कई कईयों पे तो मोटर लगी हुई रहती है, जहाँ उसको वो घुमाते थे, वो स्क्रू टाइप के जूसर थे, ठीक है, जिसमें ऊपर से वो फल डालते हैं और फिर हाथ से उसको घुमाते हैं और एक तरफ से लुगदी निकलती रहती है और जूस निकलता रहता है, ठीक है, तो वो उसका भी यूज़ करते हैं। अब पहले वाला क्रशिंग ग्राइंडिंग ये तो कमर्शियल स्केल पे किया जाता है जनरली, जहाँ पे बहुत बड़े लेवल पे अपने फलों का रस निकालना होता है, जहाँ ऐसे फल होते हैं जिनमें से रस निकालना बहुत कठिन होता है, रस अलग करना मुश्किल होता है, उनके लिए तो क्रशिंग और ग्राइंडिंग यूज़ होता है। और जनरली जो लोकल लेवल पे या ताज़ा जूस पिलाने वाले होते हैं वो स्क्रू टाइप जूसर जो होता है, जूस एक्सट्रैक्टर होता है, जनरली उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा common equipment used for extraction juice are fruit grater और मिल, बास्केट और hydraulic press, screw type juice extractor, rousing और bruising machine, fruit pulper etcetera. मतलब जो कर जनरली मशीनें यूज़ होती हैं जूस निकालने के लिए, जैसे फ्रूट ग्रेटर है और मिल है, या फिर बास्केट और हाइड्रोलिक प्रेस प्रेस है, स्क्रू टाइप जूस एक्सट्रैक्टर है, रोजिंग और ब्रूजिंग मशीन, फ्रूट पल्पर, ये कुछ मशीनें हैं जिनसे जूस निकाला जाता है, अलग अलग फल के लिए अलग अलग यूज़ की जाती हैं, ठीक है। There are two methods of juice extraction, दो विधियां होती हैं जूस निकालने की, ठीक है। पहली होती है सिंगल ऑपरेशन। अब जूस निकालने की दो विधियां होती हैं, एक तो सिंगल ऑपरेशन, दूसरा होता है डबल ऑपरेशन। सिंगल ऑपरेशन मतलब सिंगल एक बार में ही जूस निकाल दिया, ठीक है, फल डाला और जूस निकल के बाहर। जैसे स्क्रू टाइप जूसर आते हैं, ठीक है, इनमें जूस ऐसे ही निकाला जाता है। इन्हें single operation, screw type, plunger type और roller type presses are generally used for crushing and pressing the finished fruit for extracting juice. इनमें क्या करते हैं, जो लास्ट में अपने फल पहले छील के छिलका विलका उतार लिया, जैसे संतरे का या फिर अपने मौसमी का रस निकालना है, पहले उसका छिलका उतार लिया, उसको छील लिया, ठीक है। फिर उसके बाद जो फिनिश प्रोडक्ट है उसका स्क्रू टाइप जूसर के अंदर या प्लंजर जिसके अंदर रहता है या रोलर टाइप का जिसमें अंदर रोल होता रहता है, उसके अंदर अपने फलों के टुकड़ों को डाल देते हैं, जो कि क्रश करता है और बाद में उसी को प्रेस भी कर देता है उसी टाइम, तो जिससे जूस निकल जाता है। फिर है citrus fruit segments are inserted through a hopper, passed through a conical uh, screw and juice flow through the pores while pomace emerges at the end of the conical jacket. जैसे इसने बताया कि स्क्रू टाइप जूसर के अंदर क्या होता है, एक होपर होता है। होपर मतलब जहाँ से वो फलों को ऊपर से डालते हैं, एक मुंह होता है जहाँ से अपने फल फल डालते हैं, ठीक है। उसके बाद उसके अंदर एक कोनिकल स्क्रू होता है, कोनिकल स्क्रू मतलब एक आपने उसको अगर खोल के देखा हुआ हो, चलो मैं और एक और एग्जांपल देता हूँ। आप कभी-कभी अभी अमेज़न पे या फिर घर के अंदर प्लास्टिक वाला लेके आते हैं, वैसा ही होता है, प्लास्टिक का बना हुआ होता है। थोड़े जो सॉफ्ट फल होते हैं उनका रस निकालने के लिए उसको कभी धो के देखना, निकाल के देखना उसका, वो आपको स्क्रू टाइप लगेगा। उसके ऊपर जैसे स्क्रू के ऊपर रिजेज होती हैं, किनारे होते हैं, वैसे ही वो उसके ऊपर भी किनारे होते हैं, जो एक साइड से फल को आ, लेते हैं और धीरे धीरे उसके जो स्क्रू होता है वो आगे से पतला होता जाता है और लास्ट में उसकी जो पोमोस होती है या जो लुगदी होती है वो निकलती है और रस उसके जो चारों तरफ एक सिलेंडर लगा हुआ है उसके थ्रू छनकर बाहर निकलता रहता है, दूसरी साइड रस निकलता रहता है। ठीक है, तो ये इसकी प्रोसेस होती है जैसे सिट्रस जूस के लिए इसने बताई है। फिर आता screw type extractor is operated either manually और by using electrically depending on the requirement. जो स्क्रू टाइप एक्सट्रैक्टर होते हैं वो जनरली तो मैनुअली होते हैं, जैसे मैंने तुम्हें बताया रेडी वाले भी जूस बेच रहे होते हैं तो उस पर वो लगा के उसको कोई लाइट की ज़रूरत नहीं होती, हाथ से वो चलाते हैं क्योंकि वहाँ लाइट ले जा नहीं सकते। पर हाँ कुछ इलेक्ट्रिकली भी होते हैं मशीन, उस पर ऊपर जहाँ तो छोटा सा इंजन जुड़ा हुआ रहता है, जहाँ उनके अंदर कभी कभी छोटी सी मोटर लगी हुई रहती है जो उसके बड़े वाले जो व्हील होता है उसको घुमाती है। ठीक है, नहीं तो हाथ से रोटेट करते हैं, जैसे चापर मशीन होती है चारा काटने वाली, सेम वैसे ही जहाँ तो हाथ से घुमाते हैं, जहाँ उसके ऊपर एक बेल्ट लगा हुआ रहता है, एक मोटर लगी हुई रहती है जो उसको घुमाती है। ठीक है, जिससे जूस निकलता है। The juice extracted is usually thick and cloudy and contain a considerable amount of macerated pulp. जो जूस निकलता है इस विधि से स्क्रू टाइप के अंदर, ठीक है, वो बहुत ही गाढ़ा होता है और क्लाउडी होता है, मतलब कह लो कि धुंधला सा होता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पल्प होती है। ठीक है, care must be taken to remove the rind of citrus fruits completely, otherwise it makes the juice bitter. जब भी अपने सिट्रस का जूस निकालते हैं, कोई भी नींबू की कोई भी प्रजाति, ठीक है, तो जैसे संतरा है, मौसमी है, तो ये ध्यान रखा जाता है कि उसका जो छिलका है वो उसके अंदर ना मिक्स हो, मतलब जूस ना निकले, उसको वो प्रेस ना हो, उसको पहले हटा देते हैं। नहीं तो क्या होता है कि जूस होता है वो छिलके के जो अंदर कड़वाहट होती है वो जूस के अंदर आ जाती है, जिससे आपका जो जूस होगा वो कड़वा बनेगा। Finally strains the juice with a coarse cloth और sieves to remove the seeds. उसके बाद जैसे ही जूस निकल जाता है उसको जहाँ तो छलनी से या फिर एक जो मसलिन का क्लोथ एक कपड़ा रहता है, कपड़े से उसको छान लिया जाता है, जिससे कि बीज और जो भी उसके स्किन या कोई पार्ट है तो वो अलग हो जाए। ठीक है, फिर डबल ऑपरेशन, पहले सिंगल ऑपरेशन पढ़ा था जैसे स्क्रू टाइप था, जिसमें एक साइड से अपने फ्रूट डाला, ठीक है, और एक साइड से जूस निकालता गया और एक साइड से पोमोस, दोनों काम एक साथ हो रहे थे। अब डबल ऑपरेशन में क्या होता है, in this system the fruits are first crushed and then passed separately. इस सिस्टम के अंदर क्या करते हैं कि पहले फलों को क्रश किया जाता है। क्रश मतलब उनको आ, कह लो कि टुकड़े टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े कर लिए जाते हैं, कह लो, जहाँ उसको मैश कर लिया जाता है। उसके बाद अलग से उसको प्रेस किया जाता है, मतलब उस टुकड़ों को बाद में प्रेस करते हैं। पहले छोटे छोटे टुकड़े कर लिए, एक लुगदी बना ली, फिर उसको प्रेस किया जाता है। Fruits like apple, amla, jamun, grapes, berries, falsa etcetera are crushed in a fruit grater और crusher and then crushed mass is passed through a basket press and hydraulic press. ठीक है, इसमें जैसे आ, सेब है, आंवला है, जामुन है, अंगूर है, या और भी बेरी, स्ट्रॉबेरी, रसबेरी कुछ भी है, या फिर फालसा है, इनको पहले क्या करते हैं कि ग्रेटर या क्रशर से क्रश कर लेते हैं, इनके छोटे छोटे लुगदी बना लेते हैं, या कह लो कि छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद इस क्रश जो मांस रहता है, लुगदी रहती है, इसको एक बास्केट प्रेस या हाइड्रोलिक प्रेस के अंदर डाल दिया जाता है। ठीक है, आ, उसके बाद क्या करते हैं, उसको दबाते हैं। अब हाइड्रोलिक प्रेस का मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ। तुमने जो बेकरी वाली दुकानें रहती हैं, बेकरी वाली, जैसे मैंने पिक्चर डालना भूल गया वैसे, तो बेकरी वाली दुकानें जैसे बिस्कुट बनाने वाली रहती हैं, घर वाले बिस्कुट बनवाते हैं अपने, कभी गए हो तो वहाँ पे उनके पास जो बिस्कुट बनाने की बनाने की मशीन होती है ना, सांचा रहता है, कुछ वैसा ही हाइड्रोलिक प्रेस होती है। ठीक है, बास्केट प्रेस सेम वैसी ही होती है कुछ, सॉरी हाइड्रोलिक नहीं, बास्केट प्रेस कुछ वैसी ही होती है। बास्केट जैसे वो टोकरी सी बनी हुई होती है, उसमें वो आटा डालता है, ऊपर से एक आ, कह लो कि स्क्रूट सा होता है जिसको वो कस देता है, और धीरे धीरे वो कसता रहता है, नीचे से बिस्कुट का जो सांचे में से आ, ढल के आता रहता है टुकड़े, उसको फिर काट काट के। वैसे ही उसके नीचे अगर आ, एक जो क्रश्ड मटेरियल है उसको डाल दिया जाए और ऊपर से स्क्रू को कस दिया जाए, दबाव दिया जाए, दबाते रहे, और नीचे उसके छेद हों छोटे छोटे जिसमें से रस निकले, तो सेम प्रोसीजर होता है उसका। ठीक है, तो बास्केट प्रेस और हाइड्रोलिक प्रेस कुछ वैसी होती है। हाइड्रोलिक में थोड़ा सा ये कह लो कि थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी, जिसमें हाइड्रोलिक सिस्टम यूज़ किया जाता है, मतलब प्रेशर यूज़ किया जाता है, एक मोटर लगी हुई रहती है, वो प्रेशर क्रिएट करती है, वो दबाती है। होता वैसा ही है, प्रोसीजर सेम ही है, दबाने का काम ही होता है, मतलब जो क्रश्ड मटेरियल होता है वैसे। और ऐसा ही ज़्यादातर जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जैसे शुगर वाली है, शुगर कैन जो गन्ना होता है, गन्ने से शुगर बनती है, उस इंडस्ट्रीज में भी ऐसा ही होता है। पहले वो गन्ने को क्या करते हैं, क्रश करते हैं, उसके बारीक बारीक ऐसे बना लेते हैं, लुगदी सी बना लेते हैं, फिर उसके बाद उसको प्रेस करते हैं।
ऐसे नहीं कि गन्ने वाली जो अपने रस पीने वाली दुकान पे देखा होगा तुमने, उसमें तो एक साइड से गन्ना डाला और रस निकल जाता है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। जो बड़ी फैक्ट्रियाँ होती हैं उनमें क्या करते हैं, वो पहले क्रश करते हैं जिससे कि रस की ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा को निकाला जा सके, ठीक। फिर है fruit such as mango, guava, apricot, peach, etc., from which clear juice is difficult to extract are passed through a pulper to form the pulp and then the pulp is used to prepare juices, fruit drinks and beverages. बहुत से फल ऐसे होते हैं जिनमें से बिल्कुल साफ जहाँ कह लो कि जूस प्राप्त करना बहुत ही मुश्किल होता है किसी भी विधि से, जैसे आम है, गवावा है, एप्रिकोट है, पीच है, इनमें से जूस निकालना बहुत ही मुश्किल होता है। तो उनके लिए क्या करते हैं, पहले उनको पल्प बनाते हैं, उनकी वही लुगदी तैयार करते हैं, क्रश करते हैं, ठीक है, ग्रेटर से। फिर उसके बाद उस पल्प को पल्प से यूज़ किया जाता है जूस बनाने के लिए, फ्रूट ड्रिंक्स और बिवरेजेस। वही हाइड्रोलिक प्रेस यूज़ करते हैं, उसमें से उसको फिल्टर कर देते हैं, एक तरीके से दबा देते हैं और पल्प जो अलग रह जाती है, छिलका शुल्का अलग रह जाता है और जूस जो होता है नीचे निकल जाता है। फिर है इसका नेक्स्ट स्टेप, ठीक है, अपने जूस निकाल लिया। अब जूस निकालने के बाद डी एरेशन किया जाता है उसका। डी एरेशन मतलब आ, हवा को निकाल देना, ठीक है। अब जो फल का रस होता है उसके अंदर कुछ बुलबुले के रूप में एयर रह जाती है, हवा रह जाती है, क्योंकि जो फल होते हैं फलों के अंदर भी इंट्रासेलुलर जो जगह होती है वहाँ पे ऑक्सीजन और कुछ ऐसी गैसें पड़ी रहती हैं बुलबुले के रूप में, जैसे ही रस निकलता है वो उसके अंदर ही चली जाती हैं, जो जूस को अपारदर्शी बना देती हैं, ठीक है, कि भाई धुंधला बना देती हैं, क्लाउडी बना देती हैं। Freshly extracted juice contains a sufficient amount of oxygen which can affect the quality of the juice if not extracted before packaging. अगर इसको पैकेजिंग करने से पहले नहीं निकाला जाता तो ये क्वालिटी को, जूस की क्वालिटी को ख़राब कर देते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन होगी, ऑक्सीजन क्रिया करेगी और जूस कड़वा हो जाएगा, ठीक है। The air in the juice is due to the presence of intracellular space present in the fruit. जो फलों के अंदर इंट्रासेलुलर स्पेस होता है उनके अंदर जो ऑक्सीजन या उसके अंदर जो गैस हवा पड़ी भरी हुई रहती है उसके कारण जूस के अंदर हवा आती है। The most of the air as well as other gases are removed by subjecting the fresh juice to high vacuum. The process is called deaeration and the equipment used for the purpose is known as deaerator. जो ज़्यादातर क्या करते हैं, इस गैस को निकालने के लिए वैक्यूम, हाई वैक्यूम जनरेट किया जाता है, मतलब जूस के ऊपर जहाँ उसको एक ऐसे जगह पे रख दिया जाता है जूस को जहाँ पे एक वैक्यूम क्रिएट करते हैं, जिससे कि जितना भी गैस हवा होती है उसके अंदर उसको बाहर खींच लेते हैं, और इस प्रोसेस को Deareation कहा जाता है, मतलब हवा को रिमूव करना कहा जाता है। और जो इसमें इक्विपमेंट यूज होता है वो डी डी एरेटर कहलाता है, ठीक है, डी एरिएटर कहलाता है, मतलब ऐसा जो वैक्यूम क्रिएट करता है, ऐसा एक इक्विपमेंट जिससे कि हवा को बाहर निकाला जाता है जूस में से। Heating the juice during heat process also help to remove air.
अपने जब प्रोसेसिंग करते हैं लास्ट में जूस तैयार हो गया, उसके बाद जो प्रोसेसिंग करते हैं तब भी जब गर्म करते हैं, गर्म करने से भी उसमें जो हवा होती है वो निकल जाती है, ठीक है। Clarification of juices, deaeration के बाद उस जूस को साफ़ किया जाता है, उसमें जो भी सस्पेंडेड मटेरियल होता है उसको हटाया जाता है, जिससे कि आपको बिल्कुल क्लियर जूस मिल सके। तो Clarification कैसे करते हैं, इसकी कुछ विधियाँ होती हैं, जैसे स्ट्रेनिंग और screening, finishing, decantation, centrifugation, enzymes, physical finishing, chemical finings, clarification by freezing, clarification by heating. मतलब कुछ ये विधियाँ हैं जो इनमें से किसी किसी को सिंगल ही यूज़ किया जाता है और कभी-कभी इनको दो को या तीन को एक साथ यूज़ किया जाता है और अलग-अलग फल के लिए अलग-अलग यूज़ किए जाते हैं। तो एक एक करके अपने इनको देखते हैं। पहला है स्ट्रेनिंग और स्क्रीनिंग। स्ट्रेनिंग और स्क्रीनिंग, जो भी जूस होता है, इम्प्योर और अनक्लेरिफाइड जूस होता है, उसके अंदर broken fruit tissues, seed, skin, pectin matter and protein जो कोलाइडल सस्पेंशन के रूप में पाया जाता है, मतलब उसमें तैरता रहता है अंदर, ठीक है। मतलब उसमें फल के जो छिल उसके टिश्यू होते हैं, छिलके होते हैं, बीज के कुछ टुकड़े होते हैं, ये सारे उसमें तैरते रहते हैं। In small scale industries fruit juice is filtered through a muslin cloth और stainless steel mesh sieves to remove coarse particle. जो छोटी इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जैसे जूस वाली दुकान मान लो कि ठीक है, उसमें क्या होता है कि वो जो जूस बनाने वाला आदमी होता है, जूस को साफ़ करने के लिए या तो कपड़े से छान लेगा या फिर जो छन्नियाँ रहती हैं स्टेनलेस स्टील की, ठीक है, उनसे उसको छान लेता है। रोटेट रोटेरी टाइप की स्टेनलेस स्टील की छन्नियाँ भी आती हैं जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ होती हैं वहाँ पे लगी हुई रहती हैं। But in large industries power operated screening systems और फिल्टर प्रेसेस आर यूज्ड. और जहाँ पे बड़ी इंडस्ट्रीज़ होती हैं वहाँ पे बिजली से चलने वाली छन्नियाँ लगी हुई रहती हैं, ठीक है, जहाँ फिर फिल्टर प्रेस लगी हुई होती हैं जो जूस को छानती हैं बड़ी इंडस्ट्रीज़ के अंदर, जहाँ पे जूस को पैक करने का काम किया जाता है। सिंपल छानना जूस को स्ट्रेनिंग और स्क्रीनिंग कहलाता है, ठीक है। फिर है फिनिशिंग। फिनिशिंग क्या होती है? Finishing is needed to remove the cloudiness of the citrus juice. Finishing ज़्यादातर जो अपना है सिट्रस जूस, ठीक है, नींबू का जो रस, जहाँ कह लो कि नींबू से संबंधित जो भी फल हैं जैसे संतरा है, मौसमी है, इसका जो रस होता है उसको छानने के लिए यूज़ करते हैं। The pulp is separated from the finisher juice by the action of a drill moving inside a cylinder screen. इसमें क्या होता है कि एक सिलेंडर स्क्रीन बनी हुई रहती है, ये कह लो कि एक सिलेंडर होता है, ठीक है, एक बेलनाकार एक ड्रम होता है, उसके अंदर चारों तरफ स्क्रीनिंग, जहाँ कह लो कि वो जो ड्रम बना हुआ रहता है जिसकी चारों दीवारें होती हैं, वो वो एक नेट की तरह होती हैं, एक जाली वाली होती है, ठीक है। और जिसमें जो स्क्रीन उसका जो साइज़ रहता है, उनके अंदर जो छेद रहते हैं ना, वो जाली लगी हुई है, उसका जो साइज़ होगा zero point zero two zero से zero point zero three zero inch diameter होता है, उनके अंदर जो छेद रहते हैं, इतने बारीक छेद होते हैं, ठीक है। फिर उसमें क्या करते हैं कि एक ड्रिल लगी हुई रहती है अंदर की साइड, ठीक है, जो घूमती रहती है और जो जूस होता है उसको बाहर की तरफ, दीवारों की तरफ फेंकती रहती है सिलेंडर के अंदर, बाहरों की तरफ, बाहर की तरफ फेंकती है तो जूस जो है वो छन के उन छन आ, उसके अंदर से, ठीक है, बाहर की तरफ निकलता है, साफ जूस बाहर निकल जाता है और जो उसका बीज है जहाँ कोई उसका छिलका है, जो भी सस्पेंडेड मटेरियल था वो अंदर रह जाता है, ठीक है। Finishing is measured by the amount of pulp in citrus fruit juice, और इसको फिनिशिंग को मेज़र किया जाता है कि कितनी पल्प थी उस फ्रूट जूस के अंदर, उसके आधार पे उसको मान लिया था कि ये साफ़ हो गया जूस। फिर देन है डिकेटेशन, ठीक है, डिकेंटेशन। डिकेंटेशन में क्या होता है कि एक तरह का निस्तारण कह लो। The simplest method of cleaning is that the solidified juice is allowed to settle and then the clear juice is decanted और siphoned out. Keeping the juice at a low temperature for a long period of time helps the settle down the solids of the juice, resulting in a pure juice. इसमें क्या करते हैं कि बहुत ही सिंपल विधि है, बहुत ही आसान विधि होती है। इसमें क्या करते हैं कि जो भी भारी पार्टिकल होते हैं या कह लो कि जो जमे हुए पार्टिकल जूस के रहते हैं, उनको सेटल होने दिया जाता है, बैठने दिया जाता है, ठीक है, जिससे कि वो बैठ जाए और उसके बाद जो क्लियर जूस होगा ऊपर से उसको निथार लिया जाता है, उसको डिसेंटेड कर दिया जाता है, डिकेंटेड कर दिया जाता है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं कि कभी-कभी जूस को लंबे टाइम तक ठंडे टेम्परेचर, कम तापमान के अंदर रखते हैं, सिंपल बिना हिलाए डुलाए, और जिससे कि जो भारी पार्टिकल होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, सॉलिड्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं और ऊपर से प्योर जूस को नितार लिया जाता है, अलग कर लिया जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो इसका विधि है वो है सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन मतलब जैसे अपने दूध से क्रीम को अलग करते हैं, भारी पार्टिकल को हल्के पार्टिकल से अलग करते हैं, जहाँ हल्के पार्टिकल को भारी पार्टिकल से अलग करने की एक विधि है, ठीक है। जैसे सोयल साइंस लैब के अंदर आपने सेंट्रीफ्यूगल मशीन देखी होगी, जो उसमें अवक्षेप होते हैं, ठीक है, जैसे कोई केमिकल डाला अवक्षेप पैदा हुआ तो उसको अलग करने के लिए, दो पार्टिकल को अलग करने के लिए, ठीक है, उसमें यूज़ करते हैं। तो इसमें सेंट्रीफ्यूगल के अंदर क्या करते हैं, the cloud particles can be separated by centrifugal action. जो सेंट्रीफ्यूगल एक्शन होता है उसके द्वारा जो भी क्लाउडी पार्टिकल्स होते हैं उनको अलग किया जाता है। The juice containing the solids is then poured into a basket और डिस्क टाइप सेंट्रीफ्यूगल। इसमें करते क्या है कि जो भी जूस होता है, ठीक है, जिसमें सॉलिड्स होते हैं, उसको एक बास्केट या फिर डिस्क टाइप का जो सेंट्रीफ्यूगल मशीन रहती है उसके अंदर डाल देते हैं। उसके बाद उसको घुमा देते हैं, रोटेट कर देते हैं, और जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है वो लाइट और हैवी कंपोनेंट्स जो होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, उनको अलग अलग कर देता है जूस के। Then clear juice is collected and the unwanted solids are separated. उसके बाद जो भी अपने को नहीं चाहिए जूस के पार्टिकल उनको अलग कर देते हैं और जूस को कलेक्ट कर लेते हैं। फिर है एंजाइम्स। नेक्स्ट जो इसमें विधि आती है वो एंजाइम्स होती हैं। एंजाइम्स भी यूज़ किए जाते हैं। Plants, carbohydrates, pectin, starch and proteins form colloidal suspensions in freshly extracted fruit juice. जो ताज़ा निकाला हुआ जूस होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट होती है, पैक्टिन होता है, स्टार्च होता है, प्रोटीन होता है, जो उसको अनक्लियर कह लो कि एक तरीके से अपारदर्शी बना देता है, ठीक है, वही उसके अंदर तैरता रहता है। उसको हटाने के लिए एंजाइम्स यूज़ किए जा सकते हैं। जैसे pectinol enzyme is widely used to achieve better juiciness as well as for the purification of fruit juice, as it breaks down the pectin into a soluble form which free the suspended particles and settle down to clear the juice. जो इसमें ज़्यादातर बहुत ही बड़े क्षेत्र में ज़्यादातर जो पेक्टिनॉल है, पेक्टिनॉल एक एंजाइम है, ठीक है, उसको यूज़ करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा जूस बनाने के लिए, ये कह लो कि जो उसमें पैक्टिन होता है उसको तोड़ देता है और एक सॉल्युबल फॉर्म में बदल देता है, जिससे जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं वो फ्री हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं और वो नीचे बैठ जाते हैं, सेटल डाउन हो जाते हैं और जूस क्लियर हो जाता है, साफ हो जाता है, ठीक है। पैक्टिनेज, पैक्टिनॉल जो एंजाइम होता है वो पैक्टिन को तोड़ता है, ठीक है, जिससे वो सॉल्युबल हो जाता है और जो उसके भारी पार्टिकल होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, सेटल डाउन हो जाते हैं। Pectinol is more effective in the case of acetic juice. जो पेक्टिनॉल है वो ज़्यादातर जो एसिटिक जूस होता है, जिस अम्लीय रस होते हैं जिनमें अम्ल थोड़ी सी ज़्यादा, में सिट्रिक अम्ल है, मैलिक एसिड जो भी है, उनके अंदर ज़्यादातर ये ज़्यादा इफेक्टिव रहता है अगर आप पेक्टिनॉल यूज़ करते हो जूस को Clarification के लिए। Fruit juice can be purified in about 1 to 2 hours at 40 to 50 degree Celsius temperature, but require 20 hours at 20 degree Celsius temperature. मतलब अगर अपने टेम्परेचर ज़्यादा रखते हैं तो जो प्यूरिफिकेशन की प्रोसेस है वो जल्दी हो जाती है, ठीक है। 40 से 50 डिग्री सेल्सियस पे तो एक से दो घंटे के अंदर ही जो पेक्टिनॉल एंजाइम है वो पार्टिकल उसको तोड़ देगा, जो पैक उसमें पैक्टिन है उसको। और जब अगर ठंडे टेम्परेचर पे रखते हैं, कम तापमान कह लो या 20 डिग्री सेल्सियस एक नॉर्मल से टेम्परेचर पे रखते हैं, तो उसको कम से कम 20 घंटे चाहिए होते हैं जूस को, आ, उसको पेक्टिनॉल जो है उसमें पैक्टिन है उसको तोड़ने के लिए और जूस को साफ करने के लिए, ठीक है। फिर है फिजिकल फिनिशिंग। फिजिकल फिनिशिंग क्या है?
Some finishing agents that have physical और mechanical action are known as kaolin, diatomaceous earth, Spanish clay, bentonite, beno, bentonite और चाइना क्ले और फिल्टर। आ, मैंने पहले भी तुम्हें एक इसके बारे में एग्जांपल दिया था कि कुछ फिल्टर होते हैं, जैसे मान लो कि तुम्हें मैंने एक एग्जांपल दिया था, एक स्टील के अपने घरों में फिल्टर आते हैं, उनके अंदर एक कैंडल लगी हुई रहती है, पानी को साफ़ करने वाले जो फिल्टर रहते हैं, स्टील वाले आते थे पुराने, ठीक है, उनमें कैंडल लगी हुई रहती है, वो जो बनी हुई रहती है वो चीनी मिट्टी की बनी हुई रहती है, लगभग चीनी मिट्टी जैसा ही, ठीक है। तो वैसे कुछ फिल्टर होते हैं जिससे जूस को साफ़ किया जाता है और उसके अंदर generally 0.5 to 0.1 percent sand is mix with fruit juice and passed through a filter press. इसमें करते क्या है कि इसमें पाँच पॉइंट फाइव से point one percent sand mix कर देते हैं उस जूस के अंदर ही, रेत बालू, ठीक है, बालू मिक्स कर देते हैं और उसको जो फिल्टर प्रेस होता है उसके थ्रू पास कर देते हैं, ठीक है। सैंड क्या करती है, उन पार्टिकल जो भारी पार्टिकल होते हैं उनके साथ चिपक जाते हैं और साफ जूस बाहर निकल जाता है। Ultra filtration is a process that separate the particles of the basis of molecular weight. एक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस भी होती है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं कि जो उनका मोलिकुलर वजन होता है उसके आधार पे उनको अलग-अलग कर देती है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस के अंदर। भाई जो ज़्यादा वजन वाले हैं वो अलग हो जाएंगे, जो हल्के होंगे वो अलग हो जाएंगे। और इसके, इसके एक फ़ायदा ये होता है कि जो उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होते हैं जूस के अंदर, वो उसके अंदर बने रहते हैं, ठीक है। It is necessary to enzymatically settle down the pectin prior to ultra filtration to reduce viscosity and obtain a satisfactory juice. ये ज़रूरी होता है कि अगर अपने पहले उससे अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से गुजारना है, ठीक है, तो उसके लिए अपने पहले उसको एंजाइमेटिकली जो एंजाइम पैक्टिनॉल एंजाइम था उसको पहले डालो, जिससे कि पैक्टिन टूट जाए और उसकी जो गाढ़ी गाढ़ापन है वो कम हो जाए और जिससे कि अपने को एक अच्छा जूस, साफ जूस प्राप्त हो सके, ठीक है। पहले पैक्टिनॉल डालना है जिससे कि पैक्टिन है जो वो टूट जाए, क्योंकि ये पैक्टिन को उतना ज़्यादा साफ नहीं कर पाएगा, गाढ़ा जूस होगा तो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस स्लो हो जाएगी आपकी, ठीक है। फिर नेक्स्ट है केमिकल फिनिंग्स। केमिकल फाइनिंग्स में क्या होता है कि gelatin and caseins are used to clarification of the juice and act partially to neutralize electrically charged particle and partially to form a insoluble precipitates with the components of the juice. Gelatin और के, केसिन जो है एक केमिकल जिसको यूज़ किया जाता है जूस को प्यूरिफिकेशन के लिए, ठीक है, जो कि क्या करता है कि जो उसमें इलेक्ट्रिकल चार्ज पार्टिकल्स होते हैं उनको न्यूट्रलाइज कर देता है, उसके चार्ज को हटा देता है, ठीक है। और जो चार्ज हटने के बाद जो भी उनके पार्टिकल्स होते हैं वो आंशिक रूप से जल के अंदर अघुलनशील तरीके का एक कह लो कि एक अवक्षेप बनाते हैं, ठीक है। मतलब जितने भी पार्टिकल का उनके जो इलेक्ट्रॉनिक का चार्ज है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज है, वो ख़त्म हो जाता है। ख़त्म होने के बाद वो इनसॉल्युबल हो जाते हैं, रस के अंदर घुलना घुलनशील नहीं रहते और वो भारी हो जाते हैं, एक तरीके से कह लो कि इकट्ठे हो जाते हैं और एक अवक्षेप बना लेते हैं, ठीक है। Gelatin combines tannin and casein with the juice juice acids. जो जिलेटिन होता है वो क्या करता है कि टैनिन और कैसिन को कंबाइन कर देता है, दोनों को बांध देता है, जो उसके अंदर जूस होता है उसके थ्रू, जूस के अंदर सॉरी जूस के अंदर जो एसिड होता है, एसिड के थ्रू टैनिन और कैसिन को बांध देता है जिलेटिन, दोनों को जोड़ देता है, कंबाइन कर देता है। Gelatin can be cloudy juice if used in excess. अगर जिलेटिन बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है तो जूस आपका इसके कारण भी धुंधला हो सकता है, मतलब उसकी मात्रा के हिसाब से उसमें डाला जाता है, ज़्यादा नहीं डालना, ज़्यादा डालोगे तो जूस इसके कारण भी आपका क्लाउडीनेस हो जाएगा, धुंधलापन आ जाएगा। Depending on the amount of tannin in the juice, in the fruit juice, the gelatin solution is added and allowed to stand for 18 to 24 hours to ensure that the precipitates settle down together. उसके बाद क्या करते हैं कि जो जिलेटिन है, पहली तो बात कि बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं डालना, ज़्यादा डालते हैं तो क्लाउडीनेस होता है, और उतनी मात्रा में डालते हैं जितनी मात्रा में जूस के अंदर टैनिन उपलब्ध है, और डालने के बाद उसको हर 18 से 24 घंटे तक पड़ा रहने देते हैं जूस को, जिससे कि जो उसमें अवक्षेप बनने हैं वो सेटल हो जाए, नीचे बैठ जाए, ठीक है। Then the clarified juice is siphoned off. उसके बाद जूस को जो साफ जूस होता है ऊपर से निथार लिया जाता है। इसके अलावा एल्बुमिन जो एग वाइट होता है can also be used for juice clarification. जो एल्बुमिन एग वाइट होता है उसको भी यूज़ किया जाता है जूस को Clarification के लिए, उसको जूस को साफ करने के लिए। जो अंडे का वाइट वाला भाग होता है, ठीक है, अंडे का वाइट वाला जॉक, उसको भी यूज़ कर सकते हो आप। फिर है clarification by freezing. Grapefruit juice contains cream और टाटार और potassium hydrogen tartrate as well as pulp and skin which are removed by freezing or by cooling for a long term storage or by refrigeration. Grapefruit juice होता है जो ग्रेप फ्रूट सिट्रस की एक स्पीसीज, ठीक है, ग्रेप फ्रूट, तो उसके रस के अंदर क्या होता है कि उसमें क्रीम टाटार एक कैम्प पाया जाता है, एक तरीके की वैक्स लाइक कुछ चीज़ होती है, ठीक है, या फिर पोटेशियम हाइड्रोजन टार्ट्रेट पाया जाता है, जो क्या होता है कि आ, उसको खत निकालने के लिए क्या करते हैं कि उसको निकालने के लिए क्या करते हैं, उसको फ्रीज कर देते हैं, जमा देते हैं, ठीक है, और जहाँ फिर उसको ठंडा कर देते हैं, लंबे समय तक उसको ठंडा कर देते हैं स्टोरेज के अंदर या फिर रेफ्रिजरेटर के अंदर, ठीक है, उसको निकालने के लिए, क्योंकि वैक्स लाइक है, जम जाएगा तो वो अपने आप ही अलग हो जाएगा। But by this method apple juice is precipitated और thawing and then it can be clarified. इसी विधि से जो एप्पल का जूस है फ्रीजिंग मेथड से, मतलब पहले उसको जमा देते हैं, फिर जमाने के बाद उसको पिघलाते हैं, तो इससे क्या होता है कि आप एक साफ जूस प्राप्त कर सकते हो। सेब का भी, ग्रेप फ्रूट का भी इसी विधि से करते हैं और एप्पल के अंदर भी इसी विधि से किया जा सकता है। फिर नेक्स्ट है Clarification बाय हीटिंग। हीटिंग के थ्रू जूस को साफ करना। During heating the colloidal material in the fruit juice becomes coagulated and settle down on cooling, which can be separated using a filter press. ठीक है, जब अपने उसको जूस को गर्म करते हैं, जो उसमें कोलाइडल मटेरियल होता है वो एक दूसरे के साथ कह लो कि कोगुलेटेड हो जाता है, ठीक है, जहाँ कह लो एक तरीके से वो एक दूसरे के साथ जुड़ जाता है, ठीक है, इकट्ठा हो जाता है एंड बाद में वो नीचे बैठ जाता है। जब उसको अपने ठंडा करते हैं तो वो नीचे बैठ जाता है और उसको जूस को अपने फिल्टर जो प्रेस रहती है उससे अपने अलग कर सकते हैं। The clarified apple and pomegranate juice, the juice is heated to 80 to 85 degree Celsius for a few minutes and immediately cooled, and then the juice is filtered through a filter press. Apple और पोमग्रेनेट जो सेब है और जो अनार का जूस होता है उसको पहले 80 से 85 डिग्री सेल्सियस गर्म करते हैं, कुछ मिनट तक उसको गर्म करते हैं, फिर उसको एकदम से ठंडा कर देते हैं। फिर उसको एक प्रेस जो फिल्टर प्रेस होती है, मतलब एकदम प्रेशर वाली ऐसी फिल्टर है जिसमें एक साइड से प्रेशर दिया जाता है और दूसरी साइड से जूस निकलता है, उसके थ्रू उसको साफ कर लिया जाता है। फिर नेक्स्ट है, ये तो मेथड थे, ख़त्म हो गए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है, ठीक है, Clarification के बाद एडिशन ऑफ शुगर, चीनी को मिलाना। All juices except grapes and apple are sweetened by adding sugar. जितने भी रस होते हैं, एक अंगूर के और सेब के रस को छोड़कर सभी को मीठा किया जाता है, मतलब उसमें शुगर मिला के उसको मीठा करते हैं। Sugar can be added directly to the juice और as a syrup made by dissolving in water. Sugar को आप सीधा जूस के अंदर भी मिलाया जाता है कई कई फलों के रस के अंदर तो, और कईयों के अंदर क्या कहते हैं, पहले चाशनी बना लेते हैं पानी के अंदर चीनी को मिलाकर, फिर उसको सिरप को डाला जाता है जूस के अंदर, ठीक है। द पल्प और fruit juice squash cordial and syrup is made by using cane sugar in appropriate quantities. Pulp है, फ्रूट जूस स्क्वैश है, कोर्डियल है, सिरप है, ये सारे के सारे जो गन्ने का चीनी रहती है, गन्ने से शुगर से जो बनती है, शुगर बनती है, उसको एक निश्चित मात्रा में लेकर सिरप को उसमें डाला जाता है, मतलब उससे तैयार किया जाता है, इनको मीठा किया जाता है। Similarly ready to serve drinks R T S and fruit juices are sweetened with cane sugar. ऐसे ही जो आर टी एस होते हैं, फ्रूट जूसेज होते हैं, उनको मीठा केन शुगर के थ्रू किया जाता है। ठीक है, जितनी ज़रूरत है उतना ही उसमें चीनी मिलाई जाती है। फिर है fortification. एक fortification कई बार डेफिनेशन में भी पूछा जाता है fortification क्या है। fortification एक मैं सिंपल बता दूं तो एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें किसी भी जो जूस है या यानी कि कह लो कि कोई अल्कोहलिक बेवरेजेस है, उसकी जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है उसको एनहांस करने के लिए उसमें ऐड किया जाता है। कोई ना कोई मटेरियल ऐड कर देते हैं, जैसे कोई विटामिन कम है तो विटामिन मिला दिया, या फिर एस्कॉर्बिक एसिड में डाल दिया, या फिर उसमें बीटा कैरोटीन मिला दिया। मतलब उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू को एनहांस करने के लिए जो चीज़ मिलाई जाती है, जब मिलाने की जो प्रोसेस होती है वो fortification कहलाती है। Juices, squash, syrups etcetera are sometimes enriched with vitamins to enhance their nutritive value, improve taste, texture और colour and replace nutritive loss in processing. जो जूस है, स्क्वैश है, सिरप है एक्सेट्रा, इनकी जो विटामिन्स जो होते हैं उनको एनरिच करने के लिए, उनको बढ़ाने के लिए, उनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू को बढ़ाने के लिए, उसके स्वाद को बढ़ाने के लिए, उनकी जो टेक्सचर है, संरचना कह लो या एक तरीके से, ठीक है, बनावट है, उसको और उसके कलर को बढ़ाने के लिए उसके जहाँ कह लो कि जब अपने प्रोसेसिंग करते हैं, मतलब उसको गर्मी देते हैं, गर्मी देते हैं जूस को, तो उसकी जो लॉस्ट हो जाते हैं जो न्यूट्रिएंट्स, मतलब गर्मी के कारण कई न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो उड़ जाते हैं, तो उसकी पूर्ति के लिए, रिप्लेसमेंट के लिए कुछ न्यूट्रिएंट ऐड किए जाते हैं, विटामिन्स ऐड किए जाते हैं। Typically ascorbic acid and beta carotene, the water soluble form, जो बीटा कैरोटीन की वाटर सॉल्युबल फॉर्म है, are added at the rate of 250 to 500 milligram and 7 to 10 milligram per litre respectively. जो एस्कॉर्बिक एसिड है और बीटा कैरोटीन है, ज़्यादातर इसी को मिलाया जाता है, ठीक है। एक तो जो एस्कॉर्बिक एसिड है 250 से 500 मिलीग्राम पर लीटर के हिसाब से, और बीटा कैरोटीन को 7 से 10 मिलीग्राम पर लीटर के हिसाब से जूस के अंदर मिलाया जाता है। Ascorbic acid act as an antioxidant, जो एस्कॉर्बिक एसिड होता है वो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है, और beta carotene provides a attractive orange colour, और बीटा कैरोटीन उस जूस को या उस पेय पदार्थ को एक अट्रैक्टिव ऑरेंज कलर प्रदान करता है, नारंगी रंग पैदा प्रदान करता है।
Some acids are added for a balance taste, और कुछ एसिड भी ऐड किए जाते हैं जो उसका स्वाद होता है उसको एडजस्ट करने के लिए। Citric acid is often used for all types of beverages. जो सिट्रिक एसिड है जो सभी प्रकार के जो बिवरेजेस होते हैं उनके अंदर मिलाया जाता है उनके टेस्ट को बढ़ाने के लिए। ऐसे ही phosphoric acid for cola types drinks, और जो फॉस्फोरिक एसिड है उसको जो कोला टाइप के ड्रिंक्स होते हैं जैसे कोका कोला, थम्स अप, ये मतलब जैसे भी हैं, उनके अंदर फॉस्फोरिक एसिड मिलाया जाता है उसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए। ये प्रोसेस fortification कहलाती है। मतलब उसमें कुछ चीज़ ऐड करना, एक नेचुरल चीज़ है उसके अंदर उसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए, न्यूट्रिटिव वैल्यू को बढ़ाने के लिए, ठीक है, विटामिन ऐड करना, बीटा कैरोटीन ऐड करना, एस्कॉर्बिक एसिड ऐड करना, ये उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू को बढ़ा देते हैं। ये प्रोसेस fortification कहलाती है। फिर है preservation of juices. Preservation juice का मतलब उसका संरक्षण कैसे करते हैं, परिरक्षण कैसे करते हैं, मतलब लंबे टाइम तक वो जूस अच्छा पीने लायक पड़ा रहे। Fruit juices, R T S and nectar are preserved by pasteurization और बाय यूजिंग केमिकल प्रिजर्वेटिव्स। जो फ्रूट जूस होते हैं या फिर आर टी एस होते हैं ready to serve, and nectar जो ये होता है उसको ज़्यादातर पास्चराइजेशन से लंबे टाइम तक सुरक्षित रखने के लिए यूज़ किया जाता है पास्चराइजेशन। जहाँ कभी कुछ केमिकल प्रिजर्वेटिव्स भी हैं, ठीक है, जो सेकंड क्लास के होते हैं जैसे सोडियम बेंजोएट, इसके अलावा पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड यानी कि सल्फ सल्फेट पैदा करता है, सल्फर डाइऑक्साइड, उसको यूज़ करते हैं। Squash, crush, syrup and cordial are preserved by adding chemical preservative such as potassium metabisulphide और सोडियम बेंजोएट, ठीक है। फिर है पास्चराइजेशन, मतलब अब अपने उनके वो स्टेप पढ़ रहे हैं किसके थ्रू उसको प्रिजर्व किया जाता है जूस को, कुछ विधियों के बारे में। वैसे तो अपने ये सारे के सारे जो मेथड्स थे प्रिजर्वेशन के उसमें पढ़ लिए थे, पर फिर भी मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ। The common, the most common method is to preserve fruit juice by heat. बहुत ही कॉमन विधि है फलों के रस को हीट के द्वारा प्रिजर्व करने की। Pasteurization is a process in which the juice is heated to 100 degree Celsius और slightly below to inactivate और kill the micro organism that spoil the juice. जो पास्चराइजेशन है इसमें क्या करते हैं कि 100 डिग्री सेल्सियस या इससे कुछ कम तापमान पर उनको गर्म करते हैं जूस को, जिससे कि जो भी इनएक्टिवेट हो जाएं, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो एंजाइम हैं वो इनएक्टिवेट हो जाएं, ठीक है, जिससे कि जूस स्पॉइल ना हो, जूस ख़राब ना हो। Fruit juices are typically pasteurized between 75 to 88 degree Celsius with period ranging from 30 seconds to 30 minutes depending on the types of heating system, the nature of the juice and the size of the container.
जो फ्रूट जूसेस होते हैं उनको 75 से अठासी डिग्री सेल्सियस, ठीक है, अठासी डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं, मतलब अलग अलग जूस के हिसाब से। और इनका जो टाइम रखा जाता है वो 30 सेकंड से लेकर 30 मिनट तक का होता है। मतलब किसी फल के लिए कितना होता है, किसी जूस के लिए कितना होता है, और ये डिपेंड करता है कि भाई कितना टेम्परेचर कितने टाइम तक रखना है, वो डिपेंड करता है एक तो कि हीटिंग का आप सिस्टम कैसे यूज़ कर रहे हो, मतलब आपका हीटिंग सिस्टम क्या है, फिर और नेचर ऑफ जूस, जूस का क्या नेचर है, मतलब एसिटिक है, कम एसिटिक है, ठीक है, जहाँ कैसा भी है। इसके अलावा जो आपका कंटेनर जिसमें आप गर्म कर रहे हो वो किस टाइप का है। फिर है pasteurisation can be done either by heating for a long time at a low temperature. ये अपने सारा पिछले जो मेथड्स थे पास्चराइजेशन के उसमें पढ़ चुके हैं, ठीक है। L T L T method और H T S T method, मतलब high temperature for short time, ज़्यादा तापमान दे देना, कम समय के लिए दे दो, एकदम से दे दो कम ताप कम समय के लिए, या फिर धीरे धीरे कम तापमान पे रखो उसे। ये दो विधियाँ होती हैं पास्चराइजेशन की। फिर है preservation with chemicals. Chemicals mainly दो केमिकल यूज़ किए जाते हैं, बेंजोइक एसिड जिसको बेंजोइट्स भी बोल देते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फाइड्स, या फिर K M S potassium metabisulphide, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड जिसमें से सल्फर एक प्रिजर्वेशन का काम करती है। तो कुछ लिमिट्स हैं जो फूड प्रोडक्ट ऑर्डर उसके हिसाब से कितनी परमिटेड लिमिट है, मतलब इतनी ही उसमें होनी चाहिए। तो fruit pulp juice for conservation into jams and other products जैसे cherry, strawberry and other fruits जो भी जूस है उसके अंदर जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो 1000 से 3000 ppm मात्रा होनी चाहिए, जहाँ कह लो कि इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फ्रूट जूस कंसनट्रेट जो है, ठीक है, सांदर जो फलों का रस रहता है उसमें सल्फर डाइऑक्साइड 1500 ppm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। स्क्वैश, क्रशेज, फ्रूट सिरप, शरबत, cordials, fruit juice and barley water, इसके अंदर आप सल्फर डाइऑक्साइड भी यूज़ कर सकते हो, बेंजोइक एसिड भी यूज़ कर सकते हो। सल्फर डाइऑक्साइड 350 ppm या फिर बेंजोइक एसिड 600 ppm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फिर है sweetened ready to serve beverages, जो मीठे जिसमें मीठा डाला हुआ रहता है, ऐसे जो आरटीएस होते हैं उनमें सल्फर डाइऑक्साइड 70 ppm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और बेंजोइक एसिड डालें तो 120 ppm से ज़्यादा नहीं होती होना चाहिए। फिर है प्रिजर्वेशन बाय शुगर। शुगर जो चीनी होती है इसके द्वारा भी प्रिजर्वेशन किया जाता है कुछ चीज़ों का, जैसे fruit juices containing 66% sugar usually do not fermented. जो फ्रूट जूसेस होते हैं जिनके अंदर छियासठ प्रतिशत से अधिक चीनी होती है वो ज़्यादातर फर्मेंटेशन की प्रोसेस नहीं होती उनके अंदर, मतलब फर्मेंटेशन की प्रोसेस से ही जूस ज़्यादातर ख़राब होते हैं क्योंकि उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट फर्मेंटेड हो जाता है, किण्वन हो जाता है। तो उस किण्वन को रोकने के लिए छियासठ परसेंट से अगर चीनी ज़्यादा रहती है तो उसमें किण्वन की प्रोसेस नहीं होती। फ्रूट सिरप और शरबत with high total soluble solid 65% and above have very little working water so micro organisms can not grow. जो फ्रूट सिरप्स होते हैं या फिर शरबत होती हैं जिनके अंदर जो टोटल सॉल्युबल सॉलिड्स हैं टी एस एस पैंसठ परसेंट होता है, जहाँ इससे ज़्यादा होता है, उनमें जो वर्किंग वाटर होता है, एक्टिव वाटर कह लो, जहाँ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसको यूज़ करते हैं, उपयोग करते हैं, बहुत ही कम होता है, जिसके कारण माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो ग्रोथ नहीं कर पाते। ठीक है, ज़्यादा चीनी होने के कारण वो उनमें वर्किंग वाटर जो होता है वो कम हो जाता है। ठीक है, एक तरीके के आपने ये भी पढ़ा था कि ये डिहाइड्रेशन की डिहाइड्रेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है चीनी को, मतलब एक तरीके का डिहाइड्रेट कर देता है, उसमें पानी की को कम कर देता है चीनी। Sugar act as preservative by osmosis और inhibiting the growth of micro organism. Sugar है वो जो परासरण है उसके थ्रू भी, ठीक है, परासरण तुम जानते हो, एक आ, आपकी जो किशमिश है उसको पानी के अंदर डालते हैं और वो फूल जाती है, वही प्रोसेस। ठीक है, इसमें भी क्या करता है कि जिसमें ज़्यादा पानी होगा उसको ऑस्मोसिस प्रोसेस से वो खींच लेगा, और जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर अगर पानी ज़्यादा होगा उसको मार देगा, ये उसमें से पानी को खींच लेगा। इसके अलावा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उसकी ग्रोथ को भी ये चेक करते हैं, उसकी ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं, रोकते हैं। फिर है प्रिजर्वेशन बाय फ्रीजिंग। फ्रीजिंग से भी प्रिजर्व किया जाता है जो जूस होता है। A properly stored juice retains its freshness, colour, taste and aroma for a longer period of time. अगर जूस को अच्छे तरीके से स्टोर किया जाता है, ठीक है, ठंडी जगह पे, तो उसकी जो फ्रेशनेस होती है, ताजगी है, उसका रंग है, उसका स्वाद है, उसकी जो खुशबू है, वो लंबे समय तक बनी रहती है। The deaerated juice is transform to containers which are hermetically sealed and frozen. जो हवा निकाली हुई जिसमें से, मतलब डी एरेशन आपने देखा था, वहाँ पे जो ऐसा जूस होता है उसको ऐसे कंटेनर्स, ऐसे डिब्बों के अंदर शिफ्ट किया जाता है, डाला जाता है और इस प्रकार से उनको बंद किया जाता है कि, और उसके बाद उनको जमा दिया जाता है, फ्रोज़न कर दिया जाता है, जिससे कि वो लंबे टाइम तक सुरक्षित पड़े रहते हैं। ना तो उनकी जो स्वाद है वो ख़राब होता है, ना उसका कलर ख़राब होता है, ना उसकी जो फ्रेशनेस ताजगी है वो ख़राब नहीं होती। Freezing does not sterilize fruit juice. जो फ्रीजिंग होती है वो जूस को स्टरलाइज नहीं करती। स्टरलाइज से मतलब उसके जो कीटाणु जीवाणु होते हैं उनको मारती नहीं है। It only lowers the temperature to the point where microbes do not multiply and the chemical changes occur very slowly. Freezing क्या करती है, स्टरलाइजेशन का काम तो नहीं करती, मारती तो नहीं है, पर हाँ उनकी जो इतना टेम्परेचर कम हो जाता है इस नंबर तक कि उसके जो माइक्रोबीज हैं वो मल्टीप्लाई नहीं हो पाते। जो उस, अगर उसमें एक आध सूक्ष्म जीव है तो वो ग्रोथ नहीं कर पाता, अपनी वृद्धि नहीं कर पाता, एक से दो, तीन से चार नहीं बन सकते। और जो उसमें केमिकल चेंजेस होते हैं, जो एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़, क्योंकि कोई भी जूस है उसमें कुछ ना कुछ केमिकल चेंजेस भी होते रहते हैं, कुछ उड़ता है कुछ जुड़ता है, तो वो भी बहुत ही स्लो हो जाते हैं। फिर है preservation by drying. Next, micro organisms require water for their growth and multiplication, and as soon as water is removed they become incapable of multiplication. जैसे कि अपने को पता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव हैं, उनकी ग्रोथ के लिए और उनके गुणन के लिए पानी की आवश्यकता होती है। अगर अपने जूस में से जितना जल्दी हो सके पानी को हटा दें तो वो अपना मल्टीप्लिकेशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं, fruit juices can be preserved in powder form by different methods, मतलब पाउडर बना लिया जाता है उस जूस का, such as spray drying, drum drying, freeze drying, foam mat drying etcetera. इन जो विधियों से उसको एक पाउडर फॉर्म में बना लिया, बिल्कुल बारीक पाउडर बना लिया जाता है। चलो मैं एक वैसे ही बताऊं तुम्हें, जैसे तुमने रसना देखी हुई होगी, पहले आती थी पैकेट के अंदर आती थी, ठीक है, बिल्कुल बंद पैकेट के अंदर, पाउच के अंदर आती थी, उसको अपने घोलते थे, गिलास के अंदर भी घोल लेते थे और पी लेते थे। सेम वैसा ही फलों के रस का भी पाउडर बना लिया जाता है, और जो उसकी विधियां होती हैं पाउडर बनाने की, ठीक है, स्प्रे ड्राइंग है, ड्रम ड्राइंग है, फ्रीज ड्राइंग है, फोम मेड ड्राइंग है, ये अपने वैसे जो डिहाइड्रेशन वाला अपना टॉपिक होगा आगे, उसमें अपने इनको पढ़ेंगे, ये विधियां किस तरीके से इनमें रस को या फिर जो मैटर होता है उसको सुखाया जाता है इन विधियों से, वो आगे पढ़ेंगे अपने। फिर है fruit juice powders are highly hygroscopic and are require special care in packaging. जो फ्रूट जूस होता है बहुत ही ज़्यादा हाइग्रोस्कोपिक होता है, मतलब पानी आर्द्रताग्राही होता है, पानी को बहुत ही जल्दी नमी को ग्रहण कर लेता है, गीला हो जाता है और ख़राब भी होने लग जाता है। तो इसको जब भी पैकेजिंग करते हैं बहुत ही ज़्यादा सावधानी की आवश्यकता होती है। Lemon juice powder can also be prepared using the foam mat drying process. जो लेमन जूस का पाउडर होता है उसको भी प्रिपेयर किया जाता है फोम मैट ड्राइंग जो प्रोसेस है उसके थ्रू, ठीक है। फोम मैट ड्राइंग अपने आगे पढ़ेंगे, मैंने बताया आगे पढ़ेंगे कि क्या इसकी मेरिट्स होती हैं, डीमेरिट्स होती हैं, क्या होती है जी। फिर है preservation by carbonation. Carbonation carbonation is the process of mixing carbon dioxide under pressure with water. पानी के साथ में या जूस के साथ में या कोई भी बिवरेजेस है उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को प्रेशर के साथ भरा जाता है।
ठीक है। So that the product is serve, जब अपने प्रोडक्ट को पिएं या उसको यूज करें, सर्व करें, release the gas in a fine bubbles and produce a distinctive taste, जिससे क्या होता है कि वो जो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड है वो बबल्स के रूप में, छोटे-छोटे महीन बबल्स के रूप में बाहर निकल जाए और एक अ, एक कह लो कि एक स्पेशल या एक डिस्टिंक्टिव टेस्ट पैदा कर दे। जैसे तुमने कोल्ड ड्रिंक देखी होंगी, उसमें जैसे ही अपने ढक्कन खोलते हैं, क्योंकि उसमें कार्बोनेशन के थ्रू, उसमें प्रेशर, प्रेशर के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड भरी हुई रहती है, बबल्स निकलते हैं, बुलबुले से निकलते हैं और गैस निकल जाती है। पर हाँ, उसका जो टेस्ट होता है वो भी उसी के कारण होता है। अगर वो ज़्यादा टाइम तक खुली हुई पड़ी रहे बोतल, बबल्स निकल चुके हैं और काफ़ी टाइम हो गया, तो उसका टेस्ट नहीं रहता, क्योंकि उसमें से जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड वो सारी की सारी बाहर निकल जाती है। अगर थोड़ी सी कार्बन डाइऑक्साइड उसमें घुली हुई रहनी चाहिए जिससे उसका स्वाद आ सके, ठीक है। Carbonated drinks are typically bottled with a carbon dioxide content of 1 to 8 gram per litre. जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होते हैं उनमें जब बोतलिंग करते हैं, उनको भरते हैं, तो उसमें 1 से 8 ग्राम पर लीटर के हिसाब से कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स करके उन बोतलों को भरा जाता है, ठीक है। जैसे ही उसका ढक्कन खोलें, लेड खोलें, बुलबुले निकलें और एक जैसे उसी को उसी टाइम पीना, पीना पड़ेगा, नहीं तो उसका जो टेस्ट होगा थोड़े टाइम बाद जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड उड़ जाएगी तो टेस्ट उसका बिल्कुल फीका सा लगेगा, आपको टेस्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर है प्रिजर्वेशन बाय फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन के थ्रू रस का प्रिजर्वेशन करना, संरक्षण करना। In this method clear fruit juices specially apple and grapes are passed through a special filter which are capable of retaining yeast and bacteria. मतलब इसमें क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन सिंपल प्रोसेस, जैसे अपने स्क्रीनिंग और सीविंग वाला पढ़ा था शुरुआत में, ठीक है। उसमें क्या करते हैं कि जूस होता है उसको एक स्पेशल प्रकार का जो फिल्टर होता है उससे गुजारा जाता है, जिसमें एक इतनी क्षमता होती है कि वो जो यीस्ट और बैक्टीरिया होता है उसको भी अपने अंदर रख लेता है, मतलब उसको भी छान देता है, और वो अंदर स्पोर्स, उसके जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके स्पोर्स अंदर जूस के नहीं जाते, वो भी छन जाते हैं। तो various types of germ proof filters are used for this purpose and this method is used for soft drinks, fruit juices and wines. और ये जो जर्म प्रूफ फिल्टर हैं बहुत से प्रकार के होते हैं और इनको यूज़ भी किया जाता है। और बहुत सी जो ड्रिंक्स रहती हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स, ठीक है, जहाँ फिर जो फ्रूट जूसेस रहते हैं, जहाँ जो वाइन्स रहती हैं, शराब कह लो, जहाँ अल्कोहलिक प्रोडक्ट रहते हैं, उनके अंदर इसको यूज़ किया जाता है। इस प्रकार की जो फिल्ट्रेशन वाली प्रिजर्वेशन है, इस विधि को यूज़ किया जाता है। फिर है फिलिंग एंड प्रोसेसिंग।
The bottle are rinsed thoroughly with hot water and filled leaving 1.5 to 2.5 centimetre head space. पहले जो बोतलें रहती हैं जिनके अंदर अपने जूस को तैयार कर लिया, उसमें चीनी मिला ली, चीनी के बाद fortification कर लिया, उसके बाद उस जूस की अपने पास्चराइजेशन या कुछ भी कर दिया, जो भी अपने को उससे स्टोर करना तो उसमें भले केमिकल मिला दिया जिससे कि कुछ टाइम तक वो सुरक्षित पड़ा रहे। फिर उसके बाद उनको बोतलों में भरा जाता है। तो बोतलों को भरने से पहले बोतलों को पहले अच्छे तरीके से साफ़ किया जाता है। साफ़ करने के बाद बोतलों के जो ऊपर की हेड स्पेस होता है, जहाँ कह लो कि आ, उसको पूरी तरीके से पूरा नहीं भरा जाता, बोतलों को थोड़ा सा खाली रखा जाता है। एक पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर जो ऊपर से जगह खाली रखी जाती है, ठीक है, जूस की बोतल को पूरा नहीं भरते। Bottles intended for heat processing are sealed using crown corks while in bottle and that are shielded using chemical preservatives can be sealed using PP pilfer proof caps. जो बोतल्स होती हैं उनको हीट प्रोसेसिंग के बाद, ठीक है, जैसे हीट प्रोसेसिंग करते हैं उसके बाद क्राउन कोर्क, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स पुराने कांच वाली बोतलें आती थी, या फिर सॉस की बोतलों के अंदर आपने देखा होगा जो ढक्कन लगा हुआ रहता है उसको क्राउन कॉर्क मशीन से लगा दिया जाता है ऐसा ढक्कन। या फिर जो जिनके अंदर केमिकल प्रिजर्वेटिव्स मिलाए जाते हैं उनको जो पीपी पिल प्लिफर प्रूफ कैप्स होते हैं, जैसे पिक्चर में भी दिखाई दे रहे होंगे आपको, ठंडे की बोतल पे ऊपर लगे हुए रहते हैं, जैसे बड़ी दो लीटर वाली ढाई लीटर वाली बोतलें आती हैं उनके अंदर लगे हुए रहते हैं जो ढक्कन, ठीक है, जहाँ फिर जो मेडिसिन दवाइयाँ आती हैं उनकी शीशियों के ऊपर लगे हुए रहते हैं, वैसे कुछ कैप उनके ऊपर लगा दिए जाते हैं। मतलब उसमें से भी ये कह लो कि एक तरीके से वो भी एयर टाइट होते हैं, ठीक है, ऐसे कैप उसके ऊपर लगा दिए जाते हैं। एक चीज़ और याद रखना, जो हेड स्पेस है, कई बार पूछा जाता है कितना हेड स्पेस रखते हैं, 1.5 से 2.5 सेंटीमीटर हेड स्पेस रखते हैं, मतलब बोतल पूरी तरह से नहीं भरते, मुंह तक नहीं भरते, थोड़ी सी खाली रखी जाती है, ठीक है। Thank you.